जीवन अगर आपका पूरी तरह से परेशानियों से भरा है, घर में हमेशा धन की कमी रहती है, निर्धनता का आपके घर में वास है, माँ लक्ष्मी की आपके ऊपर कृपा नहीं है, माँ लक्ष्मी का आपके घर में वास नहीं है, तो विशेषकर आपको सप्ताह के किसी भी दिन 21 काली मिर्च अपने घर में इस जगह पर जलानी है। इस उपाय को करने से आपके जीवन में जो निर्धनता है, जो गरीबी है, वह रातों रात दूर हो जाएगी और माँ लक्ष्मी की ऐसी कृपा आपके ऊपर बरसेगी कि आपको धनवान बनने में ज्यादा समय नहीं लगेगा। तो काली मिर्च से किए गए ऐसे उपाय आज की वीडियो में आपको बताने वाले हैं, जिनको आपने सही तरीके से कर लिया तो आपके जीवन का कितना भी बड़ा दुख क्यों ना हो, कष्ट क्यों ना हो, चाहे आप अपने जीवन में आज बहुत ज्यादा परेशान है, पैसे को लेकर, स्वास्थ्य को लेकर, हर प्रकार का दुख आपके जीवन से दूर हो जाता है। जब आप काली मिर्च के कुछ उपाय को कर लेते हैं तो देखिए काली मिर्च जो होती है यह आपके जीवन की जितनी भी निर्धनता है उसे दूर करके, आर्थिक तंगी दूर करके आपके जीवन में धन को बढ़ाने का काम करती है, धन को लाने का काम करती है। और साथ ही साथ नजर दोष अगर आपके घर में किसी व्यक्ति को है, घर परिवार को है, उसे भी आपके जीवन से दूर कर देती है। तो देखिए सबसे पहले आपको बता दें कि जो 21 काली मिर्च आपको अपने घर में जलानी है, इस उपाय को करने से मां लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर बरसती है और धन वृद्धि आपके जीवन में बढ़ती चली जाती है। कहीं ना कहीं से आप देखेंगे कि आपके पास पैसा आना शुरू हो जाता है और फिजूल खर्ची आपके जीवन में बिल्कुल बंद हो जाती है। साथ ही साथ जो लोग कहते हैं कि हमारे घर परिवार में नजर दोष बहुत है, घर के काम बहुत बिगड़ते हैं, हमारे घर में कुछ ना कुछ गलत होता रहता है, उन्हें भी विशेषकर ये उपाय जरूर करना चाहिए। तो बात करेंगे उपाय को करने के लिए आपको कौन-कौन सी चीजें लेनी है और किस समय इस उपाय को करना है। तो देखिए यह उपाय आपको शाम के समय में करना है, सूर्य अस्त होने के बाद, ठीक है ना। सूर्य अस्त होने के बाद किसी भी समय आप उपाय को कर लेंगे और किसी भी दिन कर लेंगे। इसमें दिन का नहीं है कि आपको मंगल को करना है, बुध को करना है, शनिवार को करना है, रविवार को करना है, आप किसी भी दिन कर सकते हैं। तो 21 काली मिर्च के दाने लेने हैं, जिसमें कि एक भी दाना टूटा हुआ ना हो, बिल्कुल भी खंडित ना हो। साथ ही साथ 21 लौंग आपको फूल वाली लेनी है, जिसमें कि एक भी लौंग खंडित ना हो, टूटी हुई ना हो, ठीक है ना। बहुत ही थोड़ी सी आपको लेनी है पीली सरसों के दाने। अब इन तीनों चीजों को आपको किसी कटोरी या फिर किसी बर्तन में रख लेना है। तो कोशिश करें कि यहाँ पर आप मिट्टी का कोई छोटा सा, मतलब ज्यादा छोटा नहीं, थोड़ा बड़ा सा दीपक ले लें, उसके अंदर तीनों चीजें रखेंगे और अपने घर के बाहर यानी अपने मुख्य दरवाजे के बाहर आपको रात के समय में जला देना है, ऐसे समय जलाएंगे जिससे कि किसी की नजर ना पड़े, क्योंकि यह उपाय नजर दोष को दूर कर रहा है, आपके घर की नेगेटिव एनर्जी को दूर कर रहा है, साथ ही साथ आपके घर में धन की वृद्धि ये करेगा। देखिए आपको बता दें जो लौंग होती है, फूल वाली लौंग, ये माँ दुर्गा से जुड़ी है, ठीक है ना। शत्रुओं का आपके जीवन में अगर शत्रु हैं उन उनसे आपका पीछा छुड़वाती है। साथ ही साथ आपने जो पीली सरसों के दाने लिए हैं यह आपके जीवन में धन को बढ़ाने का काम करती है। आपने जो काली मिर्च के दाने लिए हैं यह आपके घर में पैसे को खींच कर लाता है और जितनी भी नजर दोष है, नेगेटिव एनर्जी है, कोई भी ऐसी शत्रुवादा है उसे दूर करती है। तो देखिए जब ये तीनों चीजें मिलती हैं, इन तीनों चीजों को मिलाकर जब आप अपने घर के मुख्य दरवाजे के बाहर जलाते हैं तो इसका लाभ कुछ ऐसा आपको अपने जीवन में देखने को मिलता है कि आपके घर में रातों रात जो दुख थे, जो कष्ट थे, जो निर्ता थी, जो पैसे की कमी थी वह दूर हो जाती है। माँ लक्ष्मी की कृपा आपको प्राप्त होती है और साथ ही साथ आपके घर में हमेशा जो जिसे आप कहते हैं ना कि सुख समृद्धि हमारे घर में नहीं है, तो आपके घर में सुख समृद्धि बढ़ती है, धन की वृद्धि होती है और हमेशा आपके घर के जो सदस्य हैं वह अपने जीवन में सफलता को बहुत आसानी से प्राप्त कर लेते हैं। तो विशेषक यह उपाय आपको सप्ताह के किसी भी दिन जरूर करना चाहिए। अब कितनी बार करना है, कम से कम आप पांच बार करें। अगर आपने यह शनिवार को की है तो पांच शनिवार करें, मंगलवार को किया है तो पांच मंगलवार, सोमवार को किया है तो पांच सोमवार, इसी तरह से आपको यह उपाय करना है। तो देखिए पहले उपाय की बात कर ली, अब जल्दी से बात कर लेते हैं दूसरे उपाय की। दूसरा उपाय है शनि दोष दूर करने के लिए। देखिए जब शनि की साढ़े साथी शनि ढैया किसी व्यक्ति की कुंडली में लग जाए, किसी व्यक्ति के जीवन में आ जाए, तो वो व्यक्ति अपने जीवन में हर तरफ से हर जगह से परेशान हो जाता है। कहने का मतलब वो पैसे को लेकर भी परेशान रहेगा, उसके घर में किसी ना किसी का स्वास्थ्य खराब रहेगा, कोई ना कोई बीमारी हमेशा उस व्यक्ति के घर में होगी। तीसरी चीज की कभी भी वह व्यक्ति अपने जीवन में सफलता को प्राप्त नहीं कर पाता है। मेहनत बहुत करता है कि मुझे सफलता प्राप्त करनी है, मुझे जीवन में यह करना है, वो करना है, लेकिन सिर्फ सोच ही पाता है, कुछ कर नहीं पाता है। तो देखिए जो उपाय आपको बताने जा रहे हैं, इस उपाय को करने से आप अपने जीवन में सफल भी होंगे और शनिदेव का आशीर्वाद आपको मिलेगा, शनि दोष दूर होगा आपके जीवन से। तो देखिए उपाय क्या है, आपको क्या करना है, है कि काली मिर्च का बहुत ही छोटा सा उपाय करना है, ठीक है ना। काली मिर्च के थोड़े से दाने लेने हैं और एक लेना है आपको काले रंग का कपड़ा, अब उस काले रंग के कपड़े में आपको यह काली मिर्च के दाने रख देने हैं। अब बहुत सारे लोग सोचेंगे कितने दाने गिन कर नहीं लेने, ऐसे थोड़े से निकालकर आपको काली मिर्च के दाने उस कपड़े के अंदर रख देने हैं। बस टूटा हुआ एक भी दाना ना हो। अब आ इसके अंदर आपको अपने हिसाब से पैसे रखने, कितने पैसे रख सकते हो, 21 रख सकते हो, 51 रख सकते हो, 101, 201, ठीक है ना। मतलब अपनी क्षमता के अनुसार जितना आप कर सकते हो उतने इसके अंदर आपको पैसे रखने हैं और इसकी एक पोटली बना लेनी है। अब आपको यह पोटली शनिवार के दिन किसी भी मंदिर के बाहर जो ज़रूरतमंद लोग बैठे होते हैं उनको ये पोटली दे देनी है। देखिए जो व्यक्ति इस उपाय को करता है शनिवार के दिन उसके जीवन से बड़े से बड़ा शनि दोष भी दूर हो जाता है और वो व्यक्ति अपने जीवन में हमेशा सुख को प्राप्त करता है। साल 2024 आप सभी जानते हैं शनि का साल है, तो आप साल 2024 में शनिवार के दिन यह उपाय करते हैं तो शनिदेव की विशेष कृपा आपको मिलती है। तो शनिदेव को अगर प्रसन्न कर लिया तो मान के चलिए कि जीवन में फिर कुछ मांगने की, कुछ कहने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि शनिदेव जब किसी से प्रसन्न हो जाते हैं तो उसके घर को सुख से, धन से सबसे भर देते हैं। तो बहुत ही उत्तम उपाय है ये शनिवार का, आप जरूर करें। चलिए दो उपाय की बात कर ली, अब जल्दी से बात कर लेते हैं तीसरे उपाय की, जो कि आपको काली मिर्च से ही करना है। तो देखिए जो तीसरा उपाय आपको बताने जा रहे हैं यह आपके जीवन से, आपके घर से, घर के लोगों को जो नजर दोष लग जाती है ना, या घर में कोई वास्तु दोष है उसे दूर करता है। देखिए नजर दोष एक ऐसी चीज होती है कि देखने से आपको नहीं दिखेगी है ना कि इस व्यक्ति को नजर दोष लगी है, लेकिन अगर कोई व्यक्ति ऐसा है आपके घर में जो बहुत ही चिड़चिड़ा पर गुस्सा आता है, जो आपका कहना नहीं मानता है, कोई ना कोई व्यक्ति ऐसा है जिसकी वजह से घर में लड़ाई झगड़ा कलेश बढ़ता ही चला जा रहा है, धन हानि लगातार घर में हो रही है, घर के जो सदस्य हैं कोई ना कोई बीमार है, तो देखिए आपको क्या करना है कि नजर दोष को दूर करना है। नजर दोष जब घर में लगती है तो यह सारी चीजें आपको अपने घर में देखने को मिलती हैं, ठीक है ना, क्योंकि आपके घर में अगर नजर दोष है तो पैसे की बर्बादी सबसे ज्यादा आपको अपने घर में देखने को मिलेगी। और दूसरी चीज कलेश बहुत होगा उस घर में जहां पर नजर दोष होगी। तो आप बहुत ही छोटा सा उपाय काली मिर्च से आपको करना है। सात काली मिर्च के दाने आपको लेने हैं, साबू दाने लेंगे, एक भी टूटा हुआ नहीं लेंगे, ठीक है ना। इसके बाद आपके घर में जो व्यक्ति आप चाहते हैं ना कि बहुत आगे जाए, इसे बहुत धन प्राप्त हो, सुख प्राप्त हो, यह व्यक्ति कभी बीमार ना पड़े, उसके ऊपर से आपको सात बार ठीक है ना। यह सात काली मिर्च के दानों को घुमाना है, सात बार घुमाएंगे, एंटी क्लॉक वाइज क्लॉक वाइज नहीं घुमाना है आपको। एंटी क्लॉक वाइज जैसे घड़ी की सुई को हम उल्टा घुमाएं उस तरह से आपको सात बार घुमाना है और इसे आग में जला देना है। यह उपाय आप किसी भी दिन कर सकते हैं, किसी भी समय कर सकते हैं। इसमें यह आपको नहीं देखना है कि यह मुझे सोमवार को करना है, मंगल को करना है, सुबह को करना है, शाम को करना है, किसी भी टाइम कर ले। तो देखिए इस उपाय को जवाब करते हैं, बड़े से बड़ा नजर दोष आपके घर परिवार के जिस व्यक्ति को लगा है उस व्यक्ति से दूर हो जाता है, घर को लगा है घर से दूर हो जाता है। हमेशा आप अपने जीवन में जिस काम को करेंगे ना उसमें आपको सफलता मिलती है। तो यह उपाय आप घर के हर व्यक्ति के साथ भी कर सकते हैं। तो देखिए यह उपाय आपको विशेषक जरूर करना चाहिए, क्योंकि इस उपाय को करने से आपके बहुत सारे दुख और कष्ट दूर हो जाएंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। हमेशा की तरह आपको हमारी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना है और कमेंट सेक्शन में आपको जयकारा लगाकर जाना है। आज आपको कमेंट सेक्शन में जय शनि देव लिखकर जाना है।